गुद मॉनिंग स्टोडें आज हम हमरा स्लेबस पूरा हो चुका है इसलिए हम अब करेंगे मोखिक अभिवेक्ति अर्थात मोखिक अभिवेक्ति जो आप लोगों की कम्मुनिकेशन स्किल है जो वो अच्छी हो किस प्रकार से आप हिंदी पढ़ें पढ़ें और कि आपकी ज किस प्रकार से पढ़ना है जब मैं अभी यहां पे मैंने पूरी वीडियो बना रही हूं इस वीडियो में दिहान से देखना किस प्रकार से शब्दों को पढ़ा है और किस प्रकार से किन-किन बातों का हमें दिहान रखना चाहिए जब हम किसी चीज़ को पढ़ रहे हो या आपको पढ़ना है किस प्रकार्टे हिंदी को आपको पढ़ना जरूरी है इसलिए आपको यह भी बुखने सकते हो अपनी पढ़ने के लिए पर इलहाल आपको यह बताया जा रहा है कि पढ़ना किस प्रकार्टे चाहिए चीक है देखे भाषा का मूखिक प्रयोग ही भाषा क का वास्तविक रूप है मानव जीवन में लिखित भाषा की अपिक्षा मोखिख भाषा अधिक महत्वपूर्ण है या पर अल्प विराम लगाऊ से रुकना है क्योंकि दैनिक जीवन की अधिकांश कारिये मोखिख भाषा द्वारा ये संपन्न होते हैं पन्न क्योंकि आधर रुकना है फन्न रही है उन्हें संपन्न होते हैं हास परीहास है दिचार वे मर्श वारतालाप भाषन प्रवच्चन उन्हकरियों में मोखि भाषा का ही प्र्योग होता है सार्वजनिक जीवन में मोखिख भिख्य का कि इस महत्व है सार्वजनिक पर्था जो शोशल है सार्वजनिक है सुसाइटी में तो सभी विक्तियों के साथ में इसको बोलागे सार्वजनिक मुख्य कभी विक्ति का पिशेश महत्व है जो वक्ता मुख्य कभी विक्ति में अधिक उशल होता है वही शोताओं को अधिक प्रभावित करता है जितनी अठी आपकी कम्मिनिकेशन स्केल होगी यानि कि आप जितनी अच्छे वक्ता होंगे उतना ही अधिक शोताओं को आपको सुनना शोता अधिक चाहेंगे समाजिक समवाद में कुशल बनने के लिए प्रियोत एवं अभ्यास अनिवारिय है बिना अभ्यास के आत्म विश्वास डगमगाने लगता है और वक्ता की स्थिती हास्यस्पद हो जाती है तथा वे अपनी लक्षे की प्राप्ती नहीं कर पाता चात्रों को कक्षा में ही समय समय पर काल्पनिक स्थिती बना कर शिक्षक शिक्षिका की साहिता से मोकिक अभ्यविक्ती का अभ्यास करना चाहिए मोकिक अभ्यविक्ती भी दक्षता प्राप्त करने के लिए निमन लिकित बातों का विषेश ध्यान रखना चाहिए अब आई ये देखते हैं कि इनकी बातों का ध्यान रख कर आप एक अच्छे वक्ता दें सकते हैं सबसे पहला इसके लिए आपकर सबसे पहला पॉईंट जो है पहला बिंदू जो है वह है सपर्स्ट एवं शुद उच्छारन मैंने आपको पहले भी बोला है बेटे आपको ध्यान देना है अपने जब आप बोलते हो आपी मल्की कभी विक्ती भी लिए सबसे पहले जरूरी कि आपको उच्छारन अच्छा हो इसके लिए आप वेंचनों अब दोनों थोड़े से कई ना कई ऐसे एक जैसे आपको पहले है गग गग दोनों में पर यानि कि सपर्स्ट होना चाहिए तो सपर्स्ट एवं शुद उच्छारन के साथ शुद भाषा का प्रियोग सरल सहज इवं व्यावहारिक भाषा का प्रियोग आना कैसे पढ़ना है व्यावहारिक भाषा का प्रियोग भाषा में विनम्रता का पुत्रो ऐसे नहीं पढ़ना है जैसे आप लड़ रहे हो किसे से भाषा को जब पढ़ रहे हो जब पढ़ा रहे हो पढ़ रहे हो बोल र आप चुना रहे हो चाहिए किसे को कुछ पढ़कर पर लेकिन आपको पढ़ना किस प्रकार से है ऐसा लगना चाहिए कि उसमें विनम्रता हो ठीके उसमें लगना चाहिए कि आप किसको पढ़कर कुछ पता रहे हो विनम्रता का भाव होना चाहिए आपकी भाशा के अंदर विशे की अनुरूप प्रभाव पून भार्षा का प्रियोग विशे का सम्यग्यान यानि कि सम्यग्यान जितना होना चाहिए वो पूला सम्यग्यान होना चाहिए विशे का और विशे अनुरूप प्रभाव पून भार्षा का प्रियोग होना और तिन्त आवशक हैं विशे अनुरूप प्रभाव पून भार्षा का प्रियोग स्वर में आरो अब्रो यानि कि कहां उपर जाना है कानेचे हाँ आपको पढ़ते समय यह पता होना चाहिए कि जब पढ़ रहे होते हो कहां आपको आरो आवाज को तेज करना है कहां नीचे आना है इस बातों का विशे ध्यान होना तिंदावशक है क्योंकि जब आप पढ़ते हो किसी एक जगेर पर किसी के कुछ कथन आ जाता है तो आप पढ़ते समय इन बातों का ध्यान होना चाहिए आप पढ़ना आना चाहिए सही से सुर में आरो अवरो ओज माधुरिये का समावीश हो मोखे का विविक्ति के एनेक रोख है कविता पाच कहानी गथन भाषन बाद विवाद अधीती स्वागत समाचार वाचन धन्यवाद देना चुटकुले और अंत्याक्षरी जो है यहां प्राथना सभा अंतर सदनी है प्रतियूगता तुथा अन्यकारे क्रमों के द्वारा सववर गद्यवाचन अत्वा कविता पाच करना चाहिए यानिके सववर के साथ कविता को पढ़ना है ऐसे नहीं पढ़ना है लिख दिया कोई पार्ट निखा वह आपने बिस पूरा पढ़्दिया उठा कर जैसे आपने उच्छरन शुद्स परस्ट साफ होना चाहिए अगर कवीता के अन्शौ तो आप इनको ऐसे पढ़ादोगे ऐसे लिए पढ़ना है उच्चीत उतार चड़ाव के साथ प्रवास से बोलना चाहिए उच्चीत उतार चड़ाव होना चाहिए विचारों की अभिविक्ती हाव-भाव से विक्त होनी चाहिए जो आप कवीता की माध्यम से समझाना चाह रहे हो वो आपके हाव भाव से दूसरों तक पहुचना जरूर चाहिए तो देखिए कवीता का किस प्रकार से कवीता को हमें पढ़ना है सारे जग को पत दिखलाने सारे जग को पत दिखलाने वाला जो दुखतारा है भारत भूने जन्म दिया है यह सो भग्य हमारा है भारत भूने जन्म दिया है यह सो भग्य हमारा है जन्म भूमे से बढ़कर सुन्दर जन्म भूमे से बढ़कर सुन्दर कोन देश है इस धर्ती पर जन्म भूमे से बढ़कर सुन्दर कोन देश है इस धर्ती पर जिसमें इसमें जीना भी प्यारा है इसमें मरना भी प्यारा है तो देखा आपने इसको आपको पाथ के अनुसार नहीं पढ़ना है जो पाथ में पंक्तिया लिखी है आपने इसको डेपल पाथ के अनुसार पढ़ दिया नहीं ऐसे नहीं पढ़ना है इसको आगे नहीं अगर कहानी कथन हो तो किस प्रकार से आपको बोलना है उसको किस प्रकार से पढ़ना है किसी कहानी को कहानी सुनाने एक रोचक रिया है कहानी अगर रोचक डंग से सुनाई जाए तो श्रोता पर अच्छा प्रभाव छोड़ती है कहानी सुनाते समय लिम ने लिखे कि बिंदू पर ध्यान देना चाहिए कौन-कौन सी बिंदू पर कहानी का अच्छियन शोता के मांसिक स्तर के नुरूप होना चाहिए पहली बातों कहानी समझ में आये दूसरे विक्ति को तो उसके मांसिक स्तर के अनुसा होने चाहिए हर किसी का जो मांसिक स्तर है वो अलग होता है तो सभी को उसके मांसिक स्तर के नुड़ू कहानी सुनानी चाहिए कहानी रोच्यव एवं मनुरुंजव होनी चाहिए, स्वर के उतार चड़ाव का ध्यान रखना चाहिए, मुख मुद्रा द्वारा कहानी को प्रभाव शाली बनाया चाह सकता है कहानी संषिप्ट, रोच्यव और जिग्यासा उतपन करने वाली होनी चाहिए, कहानी सुनाते समय स्रोता को भी भागीदार बनाना चाहिए, बीच बीच में प्रशन पूछने चाहिए, इससे कहानी और रोच्यव हो जाती है अगर बीच्विश्मिन से प्रश्ण पूछे जाए तो कहानी और दी दो चक रखती है तो आईए अब चलिए अगला हम देखते हैं भाशन भाशन देखते हैं हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और किन चीज़ों के लिए हमारी अभिविक्ति कम्यूकेशन स्केल हमारी जो मुखी का भिविक्ति है जो वो किस प्रकार से होने चाहिए यह मुखी का भिविक्ति का सबसे स्चक्त और गंभीर माध्यम है निम ने लिखिए कि इन बातों को ध्यान में रखकर भाशन को प्रभावशाली बनाए जा सकता है प्रारम में उपस्ति सभी लोगों को उनके स्तर अनुसार समभोदित करना चाहिए जैसे श्रध्य, अध् प्रारम की तरह अंत भी प्रभावशाली होना चाहिए भाशन देते वक्त शारिरिक मुद्राओं तथा भाववव पर विशेश ध्यान देना चाहिए भाशन इस प्रकार से हो जिससे शोता सहमत हो जाए तथा आपकी बात उसके हरदे को छूले समझें आप सभी किस प्रकार से भाशन के लिए पढ़ना जरूरी हो तरह किस प्रकार से भाशन दिया जायना चाहिए अब आते हैं समाचार भाशन समाचार वाचन समाचार वाचन मोखी अभिविक्ती की एक महतुपून तथा रोचक विधा है इसके अंतरगश रोता प्रसुत करता को ना केवल अपने समाने ग्यान और शाबदी कुछ चाहरं के प्रती बेहर सतर करेहना पड़ता है वरंगिदीव है दृश्ची श्रव माधिमों के लिए समाचार वाचन कर रहा है तो उसे अपनी भाव भंगिमाओ के प्रती भी अतरिक्ति साफधानी ब्रतनी पड़ती है एक अच्छी समाचार वाचक के लिए निम्ड़ लिखे कि गुणों का होना अतिंत आवशक है उसे समाने ग्यान ते था समसामिक विश्यों पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए यानि कि जो समाने ग्यान है समाचार प्रत्र पर रहे हैं तो समाने ग्यान होना अतिंत आवशक है समसामिक विश्यों पर अच्छी पकड़ होनी चाहिए अगर समाचार बातान कर रहे हो तब उसकी भाषया का प्रवात अथा शाब्दों को उच्चरण शुद ہوना चाहिए समाचार वाचे करते हैं समय स्वयम को संतूलित रखना चाहिए संतूलित होने चाहिए मतलब शांत सभाव में पैट कर और संतूलित होकर समाचार पत्र पढ़ना चाहिए तो यह आगे चलते हैं वाद विवाद किस प्रकार से वाद विवाद पत्य योगिता अगर होती है तो किस प्रकार से आपको उसमें उस समय आपको बोलना चाहिए इस पे ध्यान देते हैं वाद विवाद के अंतरगत किसी विशे विशेश पर आपको अपनी विचार प्रकट करने के लिए कहा जाता है इसमें दिये गए विशे पर भक्ता को अपनी विचार पक्ष या विपक्ष में प्रकट करने की स्वतंतरता रहती है वाद व्याद में शामिल होने के पूर विशे वस्तु की जानकारी प्राप्त कर लेना आशक होता है आप किसी भी विशे की पक्ष में बोले या विबक्ष में किन्तु अपनी बाद डिड़ता तथा तरकपून थरीके से रखें इसके लिए यह भी आउचक है कि आपकी भाशा प्रभावकारी हो इसके लिए जरूरी है कि भाशा प्रभावकारी होने चाहिए दूसरी बात अथीती का स्वागत हमेशा मुस्कुराते हुए विन्नम प्रभाव से करना चाहिए अधीती का स्वागत हमेशा मुस्कुराते हैं तो इसके लिए वर हम पढ़ते हैं अधीती का स्वागत अधीती का स्वागत हमेशा मुस्कुराते हुए और विन्नम प्रभाव से करना चाहिए स्वागत करते समय व्यत्ती की उम्र और संबन्द का ध्यान रखना चाहिए उसी वी अनुसार पाम शुना बड़ों के लिए हाथ मिलाना बराबर उम्र के लोगों के लिए आदी करना चाहिए स्वागत करते समय समान पून शक्दों या वाकियों का प्रयोग करना चीए जैसे अहो भाग के हमारे जो आप अधारे आईए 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 आपका ही इंदिजार था आप से मिलकर मैं धन्य हो गया आदी उदारन के लिए जैसे देखिए रमेश अपने चाचा जी से बाच्चित कर रहे हैं तो किस प्रकार की बाच्चित हो रही है रमेश नमस्ते चाचा जी आईए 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 आप कैसे हैं चाचा जी मैं अच्छा हूँ तुम कैसे हो बेटे रमेश मैं ठीक छाकूँ चाचा जी बेटा तुम्हारे मम्मी पापा नहीं दिख रहे हैं कहा है रमेश मम्मी और पापा समान खरी ले बाजार गए है चाचा जी अरे तब तो मुझे चलना चाहिए पिर कभी आऊंगा रमेश आते ही होंगे काफी देर से गए है ऐसे कैसे हो सकता है कुस तो पीना ही पड़ेगा अच्छा मैं शेर बत दे आता हूं जेसे तुम्हारे इच्छा शेर बेट पीने के बार एच्छाज़ता हूं कि तना जी को बताना पूरे फिर आऊंगा रमेश बहुत अच्छा चाचा जी अगली बार शाम को भी साथ लेकर आईएगा तो देखा इस बच्चे ने और उसकी चाचा जी की किस प्रकार से बाचित हुई दोनों आपस में बाचित कर रहे हैं हो और जो रमीर से वो अपनी चाचा जी से किस प्रकार आदर सतकार के साथ बाचित कर रहा था तो इसी प्रकार से जब भी कोई अधीती आपी घर आता है तो आपको इन सबी बातों का ध्यान लखना चाहिए कि किस प्रकार से हमें अपने महमान का स्वागत करना चाहिए आगे आता है धन्यवाद देना, अगर किसी को धन्यवाद देना है तो आपको किस प्रकार से बोलना चाहिए, किस प्रकार से धन्यवाद करना चाहिए कोई भी विक्ति चाहिए वह छोटा हो या बड़ा हो, उसे उच्छित सम्मान देना चाहिए अनेता वहें अस्षिता मानी चाती है उच्छित अवसर पर धन्यवाद देना हमारा मान विए करतवे है धन्यवाद देते समय निमने लिखे कि शब्दों और वाक्यों का प्रियोग होता है जैसे नमरे आपका धन्यवाद कैसे करूँ? बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद आपनी सच मुझे बचा लिया आपका अभारी हूँ मैं आपके प्रती करतग्यता प्रकट करता हूँ जैसे महमान की जाने की समय आपके आने का बहुत बहुत धन्यवाद तो देखा आपने किस प्रकर्ण से हमें धन्यवाद देना चाहिए चलिए वागे देखते हैं अंताक्ष्री या फिर जब भी आपके सामने ये तो कि वर इन्ताक्ष्री के रूपिन उन्हें दिखा दिया है प्रन्तु आपके जब भी आप पढ़ रहे हो उसमें कभी के दोहे ये रहीम के दोहे आपको देखने को मिलते हैं तो उन दोहों को पढ़ने के लिए आपको दोहे तो आपकी चटी कक्षर से शुरू हो जाते हैं तो अगर दोहे आपके सामने आते हैं या कोई गद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् देखा समय समय पर याद भी करती रहना चाहिए, तब ही आप अंतक्षिय भाग लेने में सफ़र हो सकेंगे, अंतक्षिय चे समझे ग्यान क्या क्या होना चाहिए, देखिए ज़रा, शोताओं के, शोताओं में रोचक्ता बनाई रखने के लिए, अगर आपको पंक्तिय याद भी हो, तो भी उन्हें याद करने का अभीने करना चाहिए, शोताओं में रोचक्ता बनाई रखने के लिए, थोड़ा सा, मत अगर आपको पंक्तिय याद भी है तो भी, थोड़ा सा और ज़्यादा उनको इससे दिखाने के अभीने करने नात्य करने के आपको याद आ रहा है चुरू करो अंत्याक्ष्री लिके प्रभू का नाम समय बिताने के लिए करना है कुछ का अब जैसे यहाँ पे उन्होंने मौसे बोला चलिए आए देखिए अब यहाँ पे हम दोओ पड़ते है माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर करका मन का डारी दे मन का मन का फेर ठेके दूसरा देखिए दोहा रहीमन देख बड़ेन को लगून दीजी डारी जहां काम आवे सुई का करे तरवारी जहां सुई काम आती है वहां तरवार काम नहीं आती है इसलिए रहीमन जी ने कहा था किसी भी बड़ी चीज को देखकर छोटे को तरशकार नहीं करना चाहिए चोटी चीज का तिरस्कार ने करना चीए क्योंकि जहां पर सूई काम आती है बहां तलवार काम ही आ सकती है तलवार का अपना काम है और सूई का अपना काम है अगला देखिये रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाई तोटे से फिर ना जुरे जुरे गाठ़ पर जाई अगर वो चटक भी गया मत तोड़ो चटका की मत तोड़ो अगर वो तूट गयाना तो फिर जुरता नहीं है और अगर जोडोगे तो फिर गाठ बढ़ जाएगी तो वो गाठ नहीं मिचने वादी वो गाठ हमेशा जीवन में बनी रह जाती है इसलिए उसे तोड़ना नहीं है आगे दिखें चुटकले क्या होते है हास से विरोज जीवन में विशेश महत वहें से चुटकले सबसे उप्यों की साधर है बच्चों को चुटकले सुनाएं और उन से सुनाने के उकरने इस बात का ध्यान रखना चुटकले के मादम से किसी विक्ति वर्ग जाती है संप्रदय का मज़ाक न उड़ा जाए चुटकले से समदी था लेकिन आप सभी को अभी में किवरित नहीं कोँगी कि जितना भी अभी तक आपनी सभी के बारे में समझा है, सुना है एक बार इसको, दो बार, तीन बार जितनी बार भी आप इसको ध्यान से वीडियो को सुनिएगा, समझेगा और पढ़ने की कोशिश कीजिए जितना अच्छे दरीचे से वीडियो आप किताब को भोल कर पार्ट को पढ़ेंगे आज जिए वीडियो को देखने के बाद अपने किसी भी पार्ट को पढ़ें और देखिए आप उस चालेंज को स्पस्ट कर रही है या नहीं कर देखिए जो भी आपको डिफिकल लगा है उस शब्द को रिखांकित करते जाएं फिर आप उनको पढ़ने का अभ्यास कीजिए ठीके और उसके लिए आप चाहें तो अपनी भी डिक्शनरी जो भी आपके पास शब्द को उसका प्रयोग कर सकते हो था कि इस अर्थ को समस्यगोग데 इसपर रुप को आपको शब्दिकार सब्स्च रूप यो चलिए दियाँ की एक अपना और यूटी इसकी तियारी किरी अपनी योटी के लिए आपको बहुत जल्दे मिल जाएगी तो अपना सिर्फ और सिर्फ ध्यान अग़ा है धानल गाह कि